नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ जायसवाल सर आपके अपने यूट्यूब चैनल शिक्षा भारती के चैनल पर स्वागत अभिनंदन करता हूं। पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करेंगे प्राथमिक शिक्षक भर्ती की हिंदी शिक्षा शास्त्र hindi pedagogy की पार्ट नंबर सिक्स है दोस्तों। और सब हर एक प्रश्न, एक एक प्रश्न आपके सिलेबस अनुसार है, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपके हिंदी शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ पार्ट नंबर सिक्स के। और पिछली क्लासेस देखना चाहते हैं तो आई बटन पे लिंक आएगा, आप लोग देख सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे सारी सारे वीडियोज एक साथ आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सभी दोस्तों का welcome, अभिनंदन है दोस्तों शिक्षा भर्ती के चैनल पे Jaiswal Coaching Center पर हमारी इच्छा राष्ट्रहित में शिक्षा। तो दोस्तों पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन के लिए। प्रश्न यह दोस्तों यह है कि प्राथमिक स्तर की शिक्षा मुख्यतः भाषा शिक्षा है, इस कथन का निहितार्थ क्या होगा? आप लोग जानते हैं कि जो प्राथमिक स्तर की शिक्षा होती है वह मुख्यतः भाषा की शिक्षा है। तो इस कथन का निहितार्थ यह है कि बच्चों को केवल भाषा की ही शिक्षा दी जाए, बच्चों के भाषा विकास पर विशेष ध्यान दिया जाए, या बच्चों को अनेक भाषाएं सिखाना अनिवार्य है, या दोस्तों बच्चों को मानक भाषाएं सिखाई जाएं। तो राइट ऑप्शन क्या होगा? प्राथमिक स्तर की शिक्षा मुख्यतः भाषा की शिक्षा है, इस कथन का निहितार्थ होगा बच्चों के भाषा विकास पर विशेष ध्यान दिया जाए। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। हर एक प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट है और अंत में ज़रूर आप लोग बता सकते हैं, यहाँ भी अपना स्कोर बता सकते हैं कि आप लोग आज की क्लास में यानी कि पंद्रह में से कितना स्कोर यहाँ पे क्रैक कर रहे हैं। अगर आप ट्वेल्व प्लस कर रहे हैं, टेन प्लस कर रहे हैं तो बहुत ही सही कर रहे हैं। सिलेक्शन के लिए दोस्तों बता देता हूँ, सिलेक्शन के लिए pedagogy शिक्षा शास्त्र बहुत ही महत्वपूर्ण होता है हर एक सब्जेक्ट का, क्योंकि हम जो तैयारी कराते हैं जो मेन होता है pedagogy का, हर एक क्लास हर एक सब्जेक्ट की pedagogy क्लास आपको मिलेगी, साथ ही साथ कंसेप्ट की क्लास भी मिलेगी। दूसरा प्रश्न दोस्तों है, जो शिक्षक बच्चों का भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना चाहते हैं, आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक हैं, अगर आप किसी में से शिक्षक शिक्षिकाएं जो बच्चों के भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना चाहते हैं तो वे पाठ्य पुस्तक से रोजमर्रा की भाषा को स्थान देंगे, वे साहित्य के शिक्षण पर बल देंगे, वे भाषागत शुद्धता पर अधिक बल देते हैं, या वे बच्चों की भाषा की आकलन नहीं करते हैं। ठीक है, देखिए कोई भी pedagogy का प्रश्न हो आप अपने अनुसार, अगर यहाँ पे शिक्षक दिया आप स्वयं वहाँ पे सोचिए कि अगर मैं ऐसा करूँगा तो क्या, क्या ऑप्शन होना चाहिए, तो बिल्कुल सही आप सोचेंगे, क्योंकि अपने आप पे आप सही सोचेंगे तो यही आपको करना है। अगर आप शिक्षक हैं और बच्चों से भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना चाहते हैं तो किस प्रकार कराएंगे, तो सभी लोग जानते हैं दोस्तों, अगर आप भाषा से अर्थपूर्ण परिचय कराना है तो आप लोग क्या करेंगे, पाठ्य पुस्तक की रोजमर्रा की भाषा को स्थान देंगे। ठीक है दोस्तों, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न क्या दिया गया है देख लेते हैं। प्रश्न है दोस्तों पूछा जा रहा है, शिक्षा व्यक्ति को साक्षर बनाने की प्रक्रिया है, यह शिक्षा का कौन सा अर्थ है? दोस्तों शिक्षा जो है व्यक्ति को साक्षर बनाने की प्रक्रिया है, सभी लोग जानते हैं, लेकिन यह शिक्षा का कौन सा अर्थ होगा? संकुचित अर्थ होगा, व्यापक अर्थ होगा, वास्तविक अर्थ होगा या आपका शाब्दिक अर्थ होगा? तो आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, आप लोग बताइए कि शिक्षा व्यक्ति को साक्षर बनाने की प्रक्रिया है या शिक्षा का कौन सा अर्थ होगा? तो शिक्षा का सभी लोग जानते हैं, कोई भी व्यक्ति है वह शिक्षा को साक्षर बनाने की प्रक्रिया होती है, तो यह शिक्षा का आपका संकुचित अर्थ हो जाएगा। कैसा अर्थ होगा? संकुचित अर्थ होगा। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं क्या पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न दोस्तों यह पूछा जा रहा है आप लोगों से कि मातृभाषा जो है मनुष्य के हृदय की धड़कन की भाषा है, यह स्टेटमेंट, यह कथन करने वाले कौन आपके मनोवैज्ञानिक हैं? यह कथन कालराज का है, महावीर प्रसाद जी का है, रामचंद्र शुक्ल जी का है दोस्तों, या आपके राम शरण अग्रवाल जी का है। तो मातृभाषा मनुष्य के हृदय की धड़कन है, यह भाषा, यह कथन किसका है? यह कलराज का है। ठीक है, जब भी हृदय की धड़कन आ जाए भाषा, तो यह जो कथन है, स्टेटमेंट है, आपके कलराज का है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। हर एक प्रश्न दोस्तों इंपॉर्टेंट है, अगर प्रश्न समझ में आ गए हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा और छोटा सा प्यारा सा फीडबैक कमेंट जरूर कीजिएगा। कुछ नहीं करते बनता तो भैया जय हिंद जरूर करिएगा। कमेंट में सभी मेरे प्यारे में जय हिंद करें, क्योंकि शिक्षा ही प्रकाश है। जी हाँ, प्रश्न है, नैदानिक परख पत्र बनाने की आवश्यकता क्या होती है? जो नैदानिक परख पत्र होते हैं उनके बनाने की आवश्यकता है प्रतिभाशाली बालकों की पहचान हेतु आवश्यकता है, छात्रों की कमजोरी का पता लगाने हेतु आवश्यकता है, छात्रों का वर्गीकरण करने हेतु या छात्रों की प्रगति हेतु आवश्यकता है। तो जो आ, आपके नैदानिक परख पत्र होते हैं उनकी बनाने की आवश्यकता क्यों होती है? छात्रों की कमजोरियों का पता लगाने के लिए। किसका? क्योंकि नैदानिक नैदानिक परख आप लोग समझ सकते हैं, यानी छात्रों की जो कमजोरी है उससे पता चलेगा, परख करेंगे ना आप अपने बालक बालिका पे शिक्षक होने के नाते आप परख करते हैं कि आपका विद्यार्थी कितना ज्ञानी है, कितना प्रतिभाशील है, कहाँ पर कमजोरी कर रहा है, ठीक है। फिर उस कमजोरी क्या करेंगे आप लोग? निदान करेंगे, ठीक है, दूर करेंगे। अगला प्रश्न आ चुका है दोस्तों, शब्द भंडार में वृद्धि के लिए क्या आवश्यक है? शब्द भंडार में अगर वृद्धि करना हो बच्चों में, बालक बालिकाओं में, शिक्षार्थी में, विद्यार्थी में, तो उसके लिए गद्य शिक्षण आवश्यक है, पद्य शिक्षण आवश्यक है, रचना शिक्षण आवश्यक है, या आपकी नाटक शिक्षण अवस्था है, नाटक शिक्षण की आवश्यकता है। दोस्तों आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम है। अगर आप लोग बच्चों में शब्द भंडार में वृद्धि के लिए आवश्यक मानते हैं, कौन सा शिक्षण मानते हैं, तो वह गद्य शिक्षण होगा, ठीक है, क्योंकि गद्य क्या होती है? लंबी होती है। पद कैसी होती है? साठ छोटी में होती है। तो शब्द अगर भंडार करना है तो भंडार एक बड़ा अपने आप में बड़ा शब्द है, तो आपको गद्य शिक्षण क्या होगा, इसके लिए आवश्यकता होगी, आवश्यक होगी गद्य शिक्षण की। अगला प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है।
प्राथमिक स्तर पर रचना शिक्षण की प्रमुख विधि कौन सी मानी जाती? हम प्राथमिक स्तर की बात कर रहे हैं, हम अध्यापक अध्यापिका की बात कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो प्राथमिक स्तर की रचना शिक्षण की प्रमुख विधि कौन सी होगी? उद्बोधन पद्धति होगी, वाचन पद्धति होगी, नाटक पद्धति होगी या खेल पद्धति होगी। तो जब भी प्राथमिक स्तर की रचना शिक्षण की प्रमुख विधि पूछी जाए तो आपको उद्बोधन पद्धति करना है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों प्रश्न कैसे हैं, उम्मीद है आप लोगों ने अभी तक वीडियो को जरूर लाइक कर दिया होगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। और माँ सरस्वती से अभिनंदना प्रार्थना है कि आप लोगों को जो सपना है वो जरूर साकार हो। दोस्तों अगला प्रश्न है, उच्चारण का संबंध होता है। जो हम लोग उच्चारण करते हैं, कहें इसका उच्चारण कीजिए उसका उच्चारण कीजिए, आप लोग बच्चों को बताते होंगे, लेकिन इसका संबंध किससे होता है? मनुष्य के स्वर यंत्रों से होता है, मनुष्य के मुख से होता है, मनुष्य के कंठ से होता है या मनुष्य के नाक से होता है। तो दोस्तों उच्चारण का जो संबंध होता है वह मनुष्य के स्वर यंत्रों से होता है। किससे होता है? मनुष्य के स्वर यंत्रों से उच्चारण का संबंध होता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों, मॉन्टेसरी ने क्या कहा था? मॉन्टेसरी ने कहा कि पहले पढ़ना है, पहले सुनना है, या पहले लिखना फिर पढ़ना है, या पहले पढ़ना और फिर लिखना है। तो मॉन्टेसरी ने क्या कहा था दोस्तों? उसने कहा था या उसने कही थी कि पहले लिखना है फिर बाद में पढ़ना है। क्या करना है? पहले लिखना है फिर पढ़ना है। कोई भी चीज़ अगर हम लिखेंगे, अगर मैं आपसे बोलता हूँ पहला लिखिए, ठीक है, तो आप पहले क्या लिखेंगे? पहला आप लिखेंगे, फिर इसके बाद अपने से पढ़ेंगे क्या पहला हमने सही लिखा लिखा है, फिर इसके बाद पढ़ते हैं, ठीक है। पहले सुनते हैं, फिर क्या कोई अगर आप बच्चों को इमला बोलते होंगे कविता कहानी छोटी लिखने के लिए, तो आप लोग क्या करते हैं, बोलते हैं तो बच्चे क्या है पहले लिखते हैं, फिर उसको देखेंगे कि हाँ ये सही हमने लिखा है। तो मॉन्टेसरी ने यही कहा था कि पहले लिखना है फिर बाद में पढ़ना है। तो तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, क्या पूछा जा रहा है। हर एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है और हमें आपसे एक ही आग्रह है कि हमें सिलेक्शन चाहिए दोस्तों। जी हाँ, प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? जब भी प्रोजेक्ट शब्द की बात आए आपकी हिंदी भाषा में, hindi pedagogy में, तो आपको डेल करेंगे या किलपैट्रिक करेंगे या, या, या आपके जॉन डीवी करेंगे या प्रोफेसर रिचर्ड्स करेंगे। तो प्रोजेक्ट शब्द आ जाए तो प्रोजेक्ट में आप लोग देखेंगे इसमें एक्ट शब्द आ रहा है। प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले और कोई नहीं है, आपके प्रोफेसर रिचर्ड्स है दोस्तों। ठीक, जी हाँ, प्रोजेक्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग प्रोफेसर रिचर्ड्स ने किया था। बहुत बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है और ये सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, हर एक प्रश्न आपके सिलेबस आधार पर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, डाल्टन योजना के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? ठीक है, बहुत से बच्चे क्या करते हैं, डाल्टन आर रोजर हो जाएंगे। बहुत से बच्चे गलती करते हैं, यही गलती आपको करना नहीं है। क्या अगर डाल्टन योजना नाम आ गया तो हम लोग क्या करते हैं, डाल्टन शब्द आया, नाम आया, बस टिक कर दिए और स्किप किए, अगला प्रश्न पहुंच गए। भैया यही गलती नहीं करना है, यहीं पे सिलेक्शन रुकता है, यही चीज़ हमें सुधारना है और सिलेक्शन पाना है। यानी डाल्टन योजना के प्रवर्तक कौन हो जाएंगे, तो आपके हेलन पार्कहर्स्ट हो जाएंगे। आपका सही ऑप्शन डी के साथ जाएगा। ठीक है, तो सही तैयारी कीजिए, आज ही सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, शिक्षा जगत की सारी क्लासेज आपको मिलती रहे। और अगला प्रश्न है दोस्तों, आत्मी, आत्मीकरण का संप्रत्यय किसने दिया था? बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। आत्मीकरण का संप्रत्यय देने वाले आपके क्या मॉरिसन थे, कुकवेल थे, स्पेंसर थे या आपके रोजर डेक थे? तो जब भी आत्मीकरण का संप्रदाय संप्रत्यय देने की बात किया जाए तो आपके मॉरिसन ने दिया था। आत्मीकरण का संप्रत्यय देने वाले कौन हैं? तो मॉरिसन ने दिया था। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख रहे हैं क्या पूछा जा रहा है दोस्तों, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है, यह बहुत बार टीटी एग्जाम में पूछा गया है, आप सभी लोग जानते हैं, बेहतरीन प्रश्न है कि बेसिक पद्धति का प्रचलन किसने किया था। बहुत ही यहाँ पे बता रहा हूँ 99% लोग यहाँ पे आंसर सही देंगे, सभी लोगों को पता होगा। और बेसिक शिक्षा से संबंधित यह प्रश्न कई बार आपकी शिक्षक भर्ती में टीटी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, वर्ग दो में भी आया हुआ प्रश्न है, तो बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी लोग जानते हैं एम के गांधी हैं, महात्मा, ठीक है, करमचंद गांधी जी हैं और मोहनदास करमचंद गांधी है वैसे तो एम के गांधी जी के नाम से इनको भी जाना जाता है। तो बेसिक पद्धति का प्रचलन किसने दिया? तो एम के गांधी जी ने दिया। आपके जो राष्ट्र बापू कहे जाते हैं, राष्ट्रपिता कहे जाते हैं महात्मा गांधी जी, मोहनदास करमचंद गांधी जी। अगला प्रश्न है, मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखने के लिए प्रश्न कैसे होने चाहिए? अगर आप लोग अध्यापक अध्यापक बनने जा रहे हैं तो ये जानना बहुत जरूरी है, अगर बच्चों में अगर बच्चों में मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखना है आपको, तो आपको कैसे प्रश्न पूछने चाहिए, आपको कैसे प्रश्न पेपर में देने चाहिए। निबंधात्मक प्रश्न देंगे, लघुत्तरा लघुत्तरात्मक प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न या दोस्तों आपके अति लघुत्तरात्मक प्रश्न होंगे। तो मूल्यांकन में निष्पक्षता अगर बनाए रखना है तो उसके कैसे प्रश्न होने चाहिए, तो वस्तुनिष्ठ प्रश्न होने चाहिए, क्योंकि निबंधात्मक में कम ज़्यादा नंबर दे सकते हैं, लघुत्तरात्मक में भी अति लघुत्तरात्मक में बोलेंगे। आप लोग कॉपी जब जांचते होंगे या जांचेंगे तो बच्चों से क्या बोलते हैं, ये थोड़ा यहाँ गलत था, ये पाई इधर था, मात्रा इधर था, क्योंकि भाषा की बात कर रहे हैं। तो वस्तुनिष्ठ में ना तो पाई होता है, अगर आप ऑप्शन क्लिक किया सही किया है तो एक नंबर मिलेगा, ऑप्शन क्लिक नहीं किया है तो जीरो नंबर मिलेगा। तो मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखना है तो आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न होने चाहिए। अगला प्रश्न, बहुत से बच्चे होंगे जो हमारे वीडियो छोड़ के चले जाते हैं, उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद। जो अंत तक वीडियो देखते हैं उनको और बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि वो रियल हीरो हैं।
ठीक है, मेहनत कर रहे हैं और उनका मेहनत जरूर सफल होगा। ठीक है दोस्तों, तो दूरस्थ शिक्षण में क्या होता है? जब भी हम दूरस्थ शिक्षण की बात करते हैं वह स्व अनुदेशन आधारित होती है, सभी को शिक्षा पर पहुंच होती है, या बहुमाध्यम उपागम और छात्र केंद्रित होती है, या ये सभी हो जाएंगे। तो दोस्तों जब भी दूरस्थ शिक्षण में अगर पूछा जाए तो उसमें स्व अनुदेशन आधारित होता है दूरस्थ शिक्षण, सभी को शिक्षा पर पहुंच होती है, बहुमाध्यम उपागम और छात्र केंद्रित होती है। ठीक है, छात्र केंद्रित भी आपकी दूरस्थ शिक्षण में होती है और बहुमाध्यम उपागम भी होता है। तो उपरोक्त सभी हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो शिक्षा को सपोर्ट करते रहें दोस्तों, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने परिवार को बड़ा करें, नाम रोशन करें दोस्तों। और जिन्होंने मेरे भाई बहन है अभी तक सब्सक्राइब कर लिया, बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद दोस्तों। जिन्होंने नहीं किया है तो शिक्षा के नाते एक बार ज़रूर करें और सारी क्लासेज अटेंड करें, यहाँ से नॉलेज लें और दोस्तों आपका जो सपना है वो ज़रूर पूरा होगा। और एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करें, प्लेलिस्ट में सभी क्लासेज आपके एग्जाम पैटर्न पर हैं। सभी बच्चे बोलते हैं सर हमारी इसकी पिछली क्लासेज देखना है, कैसे देखें? आप लोग प्लेलिस्ट आएगा, जब सब्सक्राइब करेंगे, चैनल में विजिट करेंगे तो आपके जो थर्ड नंबर पे प्लेलिस्ट आता है उसमें आपको क्लिक करना है, आपको सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग सारी क्लासेज आराम से फ्री एम कॉस्ट में देख सकते हैं, क्योंकि राष्ट्र हित में शिक्षा सर्वोपरि है, सिलेक्शन सर्वोपरि है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद सभी का। जय हिंद, वंदे मातरम।